हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका EXAMTIME में। दोस्तों MPPSC मुख्य परीक्षा के अंतर्गत आज का जो हमारा टॉपिक है तो ये है प्रशासन एवं प्रबंधन। प्रशासन एवं प्रबंधन जो हमारा टॉपिक है वो प्रश्न पत्र टू के Part A में यूनिट फाइव में हमारा दिया गया है और हम यहाँ पर सिलेबस की प्रत्येक लाइन को अच्छे से कवर करेंगे और इसी सीरीज में ये हमारा फर्स्ट वीडियो है। हम यहाँ पर समझेंगे प्रशासन क्या है, उसका अर्थ क्या है, परिभाषा क्या है और लक्षण क्या है। लक्षण को आप विशेषता भी कह सकते हैं। उसके बाद में इसकी आवश्यकता क्यों है, क्यों इसकी आवश्यकता पड़ी। सबसे पहले तो हमें यही समझना चाहिए कि जो प्रशासन वाला टॉपिक है यानी प्रशासन, वो इसके बाद में हम पढ़ेंगे लोक प्रशासन। तो ये हमारे टॉपिक में या फिर सिलेबस में हमें क्यों जोड़ा गया है और इसे हमें अभी वर्तमान में क्यों पढ़ना आवश्यक है, तो हम यहाँ पर सारी बातों की चर्चा करेंगे। ये सीरीज आपको बहुत ही शानदार लगेगी और बहुत ही अच्छे तरीके से, वो यूनिक तरीके से हम यहाँ पर आपको समझाने का प्रयास करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर हैंड रिटन नोट्स की हम बात करते हैं। तो दोस्तों देखिए, प्रशासन को आपको पढ़ने से पहले मैं आपको यहाँ पर थोड़ा सा सिलेबस के बारे में बताना चाहूँगा कि सिलेबस को कैसे कवर किया जाता है। तो देखिए, सिलेबस में आपकी जो लाइन लिखी है वो लिखी है प्रशासन एवं प्रबंधन। उसके बाद में लिखा है अर्थ, प्रकृति एवं महत्व। तो हम सिर्फ आज इतना ही कवर करेंगे यहाँ पर, अर्थ, प्रकृति एवं महत्व। ठीक है, तो अब देखिए जैसे कि आपका सिलेबस में ये लाइन लिखी है, अब आपको इसे थ्री मार्कर, फाइव मार्कर और इलेवन मार्कर में तैयार करना है। यानी कि आपका सिलेबस को देखने का नजरिया क्या होना चाहिए, थ्री मार्कर, फाइव मार्कर और इलेवन मार्कर के हिसाब से ही आपको सिलेबस को देखना है कि उससे किस प्रकार के थ्री मार्कर बन सकते हैं, फाइव मार्कर बन सकते हैं, इलेवन मार्कर बन सकते हैं। और जैसे कि आप देखोगे प्रशासन एवं प्रबंधन, तो सबसे पहले आपको प्रशासन की डेफिनेशन तैयार कर लेना है थ्री मार्कर में। उसके बाद में लिखा है प्रबंधन, तो प्रबंधन को आपको तैयार कर लेना है। देखिए दोस्तों, जो जो बुक होती है, स्टैंडर्ड बुक जो होती है, तो वो केवल पढ़ने के लिए होती है और समझने के लिए होती है, ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना चाहिए। और जो हमारे नोट्स होते हैं वो शॉर्ट टाइम रिवीजन के लिए होते हैं, लास्ट टाइम रिवीजन के लिए होते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। और जो आंसर राइटिंग होती है वो इसलिए होती है ताकि हमें पता चले कि हम कितना लिख पाते हैं, समय सीमा का प्रबंधन कर पाते हैं कि नहीं, सही तय सीमा में लिख पाते हैं कि नहीं, और कितना अच्छा हम लिख पाते हैं। ठीक है, तो ये हमें खुद को जांचने के लिए होता है। अब दोस्तों अब आ जाते हैं हम प्रशासन पर। तो देखिए, प्रशासन यानी administration, या ये जो प्रशासन जो शब्द है तो ये लेटिन भाषा के दो शब्दों से मिलकर बना है, एक तो एड और एक मिनिस्टेरर। ठीक है, और इसका जो अर्थ की बात की जाए तो सेवा करना और प्रबंध करना। तो प्रशासन का अर्थ क्या होता है, सेवा करना और प्रबंध करना। हमने आपको सिलेबस की लाइन भी आपको बता दी है, अब उसी आधार पर हम यहाँ पर पूरा पढ़ेंगे। अब दोस्तों यदि आपसे प्रशासन की परिभाषा यदि पूछी जाए थ्री मार्कर में, तो आप इस प्रकार से लिख सकते हो कि किसी विशिष्ट उद्देश्य की प्राप्ति हेतु किया जाने वाला सहयोगात्मक प्रयास ही प्रशासन है। तो ये देखिए, जैसे कि आप इसे इस प्रकार से समझ सकते हो कि जो सरकार होती है यानी जो गवर्नमेंट होती है तो वो किसी नीति का निर्माण करेगी, किसी नीति का निर्माण करेगी कौन? सरकार। अब उसका जो क्रियान्वयन है वो कौन करेगी? वो अधिकारी करेंगे, यानी उससे नीचे के जो अधिकारी रहेंगे वो उसका क्या करेंगे? क्रियान्वयन करेंगे। अब अगर मान लो कोई भी नीति अगर सरकार ने बनाई है तो वो किसी विशिष्ट उद्देश्य के आधार पर ही बनाई है, यानी मान लीजिए कि आवास योजना बनाई है, ठीक है, तो आवास योजना को आपको देखिए योजना से हम समझाते हैं कि आवास योजना यदि बनाया है तो वो किस लिए बनाया है, ताकि जो गरीब लोग हैं या फिर जिनके मकान नहीं बने हैं तो उन्हें यहाँ पर सरकार की तरफ से सहायता दी जाती है, ठीक है। तो इनके पीछे उनके राजनीतिक कारण भी होते हैं कि जैसे कि मान लो कि अगर कोई पार्टी अगर पैसे देती है या फिर सत्ता में है तो वो ये सोचती है कि आगे आने वाले चुनाव में ये हमारा सहयोग करेंगे, तो इस प्रकार की कुछ राजनीतिक सोच भी रहती है उसके पीछे और कुछ अलग चीज़ें भी रहती है। तो ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, यानी कि किसी विशिष्ट उद्देश्य की प्राप्ति हेतु किया जाने वाला सहयोगात्मक प्रयास। अब यहाँ पर एक बात और आ रही है सहयोगात्मक, यानी कि जो प्रशासन है वो कोई अकेला व्यक्ति नहीं कर सकता, यानी कि इसमें आपको सहयोग की आवश्यकता यहाँ पर पड़ेगी, यानी कि आपको सबसे मिलजुल कर यहाँ पर कार्य करना पड़ेगा। तो इस प्रकार से है दोस्तों। आप देखोगे जैसे कि प्राचीन काल, जैसे कि हम मौर्य काल भी पढ़ते हैं और मौर्य काल के बाद हम जैसे कि अन्य जो भी महान महान राजा हुए हैं, जैसे कि अकबर का अकबर का जैसे कि मुगल काल पढ़ते हैं, फिर उसके बाद में हर्षवर्धन की प्रशासनिक विशेषता पढ़ते हैं। तो प्रशासनिक विशेषता आप वहाँ पर देखोगे तो वहाँ सिर्फ एक राज्य, एक राज्य या फिर एक क्षेत्र पर ही कायम रहती थी, ठीक है, एक राज्य या एक क्षेत्र पर ही पूरा प्रशासन वहाँ पर किया जाता था। अब दोस्तों, अब जो आधुनिक युग की बात की जाए, यानी कि अभी के समय की अगर प्रशासन की यदि बात की जाए तो अभी के समय में जो प्रशासन है वो बहुत ही व्यापक हो चुका है, यानी कि इसका जो दायरा है वो बहुत ही व्यापक है, यानी कि इसमें सिलेबस, सिलेबस में हमारे बहुत कम दिया है। यदि आप प्रशासन का पढ़ने जाओगे तो बहुत बहुत ज़्यादा आपको यहाँ पर पढ़ना पड़ेगा, बाकी हमें सिलेबस के अकॉर्डिंग ही पढ़ना है। तो यहाँ पर अब देखिए, पहले एक क्षेत्र में हुआ करता था, अब ये रा, राष्ट्र नहीं, ये अंतर्राष्ट्रीय स्तर तक पहुँच गया है। आपने देखा होगा कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भ्रष्टाचार की रिपोर्ट आती है और उसके बाद में सुशासन की रिपोर्ट आती है, तो ये कि, किससे संबंधित है? ये भी सब प्रशासन से ही संबंधित है, यानी कि, कि कौन से देश का प्रशासन किस प्रकार से यहाँ पर चल रहा है, तो यही सब का अध्ययन वहाँ पर किया जाता है। यानी कि अब जो है, यानी कि ये सरकार के उद्देश्य से बढ़कर अब ये सार्वजनिक उद्देश्य की ओर बढ़ रहा है प्रशासन, ये भी आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, ठीक है। तो आप थ्री मार्कर में इस प्रकार से लिख सकते हो। उसके बाद में अब बात करते हैं, यहाँ थोड़ा सा समझाने के लिए यहाँ लिखा है, जैसे कि शासन सबसे ऊपर, यानी कि राजनीतिक विशेषता में यदि बात की जाए या व्यवस्था में बात की जाए तो सबसे ऊपर कौन होता है? शासन या फिर सरकार। अब सरकार के अंडर में काम होता है प्रशासन का, यानी कि जो सरकार होती है तो वही यहाँ पर प्रशासन करती है, यह आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। अब प्रशासन भी दो प्रकार के होते हैं, एक तो लोक प्रशासन होता है और एक निजी प्रशासन यहाँ पर होता है।
ठीक है, ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। यानी कि सबसे ऊपर कौन है, शासन है। शासन, देखिए शासन क्या करता है, यानी जो सरकार क्या कहती है, नीति का निर्माण करती है। अब नीति का क्रियान्वयन कौन करेगी, तो ये प्रशासन के तहत यहाँ पर किया जाता है। अब दोस्तों बात करते हैं लोक प्रशासन। तो ये सामान्य लोगों के कल्याण से संबंधित प्र-, प्रशासन, यानी कि अगर जो लोगों से कल्याण, लोगों के कल्याण से यदि जुड़ा है तो वो लोक प्रशासन होगा। यानी अगर हम प्रशासन और लोक प्रशासन को यहाँ पर अलग करते हैं तो लोक मतलब होता है लोक, यानी कि जनता, और प्रशासन जैसे कि नीतियों का क्रियान्वयन करना। अब जैसे कि हम यहाँ पर प्रशासन का भी अलग-अलग प्रकार से यहाँ पर समझ सकते हैं। जैसे कि अगर प्र का अलग अगर अर्थ निकाला जाए तो प्र का अलग अर्थ क्या होगा दोस्तों, ये होता है बेहतर, बेहतर सामंजस्य या फिर, अ, बहुत ही सही तरीके से, सही तरीके से कार्य करना। तो ये प्र, प्र का मतलब यह होता है। अब प्रशासन का मतलब अभी आपको बताया कि नीतियों का क्रियान्वयन, ठीक है, तो यानी बेहतर तरीके से नीतियों का क्रियान्वयन करना ही प्रशासन है। तो इस प्रकार से भी आप यहाँ पर लिख सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं निजी प्रशासन। अब निजी प्रशासन आपको नाम से ही स्पष्ट हो जाना चाहिए, यानी कि आपको क्या करना है, जितने भी हमारे सिलेबस में जितने भी कीवर्ड दिए हैं, है ना, जैसे कि यहाँ पर लोक प्रशासन, निजी प्रशासन, प्रशासन, शासन, तो इनसे थ्री मार्कर यहाँ पर बनते हैं। तो अब आपको समझ में आ गया कि थ्री मार्कर कहाँ से बनते हैं, तो इनसे यहाँ पर थ्री मार्कर बनते हैं। यानी कि हमारे सिलेबस में प्रत्येक लाइन में, सिलेबस की प्रत्येक लाइन आपको अच्छे से पहले याद होना चाहिए और उसके प्रत्येक लाइन में आपको जितने भी कीवर्ड मिलते हैं ऐसे, जैसे प्रशासन, प्र-, उसके बाद में लोक प्रशासन, निजी प्रशासन और प्रबंधन, तो इस प्रकार से आपको यहाँ पर उनके थ्री मार्कर तैयार करना है कि आप किस प्रकार से उन्हें वहाँ पर लिखोगे। तो यहाँ पर हम इसी प्रकार से पढ़ रहे हैं कि थ्री मार्कर, फाइव मार्कर और इलेवन मार्कर में किस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर निजी प्रशासन की बात करते हैं तो सीमित उद्देश्य को ध्यान में रखते हुए पूर्णतः लाभ के लिए संचालित किए जाते हैं, ठीक है। तो इसका जो उदाहरण हम देखेंगे औद्योगिक व्यापारिक कार्य, यानी कि जो उद्योग होते हैं तो वो वहाँ पर अपने हिसाब से प्रशासन वहाँ पर चलाते हैं, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर व्यापारिक कार्य, यानी को जो भी व्यापारी होता है तो वो भी अपने हिसाब से वहाँ के नियम और कायदे वहाँ पर बनाएगा। अब दोस्तों इधर उदाहरण की बात करते हैं लोक प्रशासन में, तो ये सरकार द्वारा लोक कल्याण कार्य किए जाना, तो ये होता है लोक प्रशासन, ठीक है। तो अभी जो लोक प्रशासन का जो अर्थ है या फिर प्रशासन का जो अर्थ है वो सार्वजनिक है, यानी कि सार्वजनिक, सार्वजनिक है, ना कि, अ, सरकार तक ही सीमित है ये, ठीक है। अब उसके बाद में यहाँ पर देखिए, यहाँ पर भी इस प्रकार से भी आप डायग्राम बना सकते हो, छोटे-छोटे डायग्राम आप अभी भी बना सकते हो, भले ही वहाँ पर शब्द सीमा कम कर दी गई है, बाकी इस प्रकार के छोटे-छोटे डायग्राम आप बना सकते हो, जैसे कि प्रशासन, विशेष उद्देश्य, सामूहिक प्रयास और सहयोग एवं समन्वय। तो इतने तरीके से यहाँ पर प्रशासन यहाँ पर किया जाता है। अगर इनमें से कोई भी एक चीज़ भी कम है तो आप वहाँ पर प्रशासन नहीं कर सकते, ठीक है। अब देखिए आपको यहाँ पर शासन, शासन, उसके बाद में यहाँ पर प्रशासन, उसके बाद में यहाँ पर सुशासन, ठीक है, एक सुशासन भी होता है। तो ये तीनों के आपको थ्री मार्कर यहाँ पर तैयार करने हैं, तो शासन, प्रशासन और सुशासन। तो इस प्रकार से कीवर्ड आपको निकालना है, यानी कि टॉपिक की प्रत्येक लाइन को आपको पहले अच्छे से ध्यान रखना है, उसके बाद में उसके अलग-अलग आयाम निकालना है। तो जितने आयाम आप निकाल सको उतने आपके यहाँ पर प्रश्न बनते जाएंगे। अब एक लूथर गुलिक नाम से एक एक लेखक थे, तो उन्होंने क्या कहा है, प्रशासन का संबंध निश्चित उद्देश्यों की पूर्ति हेतु कार्यों को करवाने से है। तो प्रशासन का जो संबंध है वो निश्चित उद्देश्य, यानी कि उनके जो उद्देश्य होते हैं वो पहले से ही निश्चित होते हैं, तो उनके कार्यों को करवाने से होते हैं, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर शासन की बात करते हैं, किसी राजनीतिक व्यवस्था की सबसे बड़ी इकाई कौन कौन होती है, तो वो होती है शासन। शासन को हम सरकार भी कहते हैं या गवर्नमेंट भी कहते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद में प्रशासन शासन के अधीनस्थ रहकर कार्य करने वाला विशिष्ट मानवीय अभिकरण है। तो प्रशासन क्या है, शासन के अधीनस्थ रहकर कार्य करने वाला विशिष्ट मानवीय अभिकरण है, यह आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। यहाँ पर हम आपको ये भी बता रहे हैं किस प्रकार से प्रश्न यहाँ पर बनते हैं। अब दोस्तों अब बात कर लेते हैं हम यहाँ पर प्रशासन के घटक। तो प्रशासन के यहाँ पर दो घटक है, एक तो सामूहिक प्रयास और एक समान लक्ष्य, यानी कि आपका एक सामूहिक प्रयास होना चाहिए और समान लक्ष्य होना चाहिए, ये होते हैं प्रशासन के यहाँ पर घटक। या फिर इसे हम इस प्रकार से भी समझ सकते हैं कि एक समान लक्ष्य को पूरा करने के लिए लोगों को एक समूह का सामूहिक प्रयास, ठीक है, तो ये क्या होता है, ये होता है प्रशासन, ठीक है। तो इस प्रकार से हम यहाँ पर ये समझने के लिए लाइन लिखी है, तो यहाँ पर इस प्रकार से आप इसे समझ सकते हो। अब दोस्तों बात कर लेते हैं हम यहाँ पर प्रशासन के लक्षण। प्रशासन के क्या लक्षण होते हैं, यानी संगठन एवं मानवीय सहयोग, यानी कि संगठन भी होना चाहिए और मानवीयों का सहयोग भी यहाँ पर होना चाहिए। समान लक्ष्यों एवं नीति का पूर्व निर्धारण। देखिए नीति का पूर्व निर्धारण से मतलब यह होता है कि यदि आपने कोई भी नीति बनाई है तो आपको पहले से पता होना चाहिए कि ये कितने लोगों को इसका लाभ मिलेगा, कितने समय तक ये चलेगी, ठीक है। तो वो होता है पूर्व निर्धारण। यानी कि देखिए जैसे कि आप पीएससी की तैयारी भी कर रहे हो तो आपको क्या करना चाहिए, आपको पहले से ही रणनीति तैयार करना चाहिए कि मुझे मेंस कितने दिन में क्लियर करना है, यानी कि पढ़कर कितने दिन में ख़त्म करना है, प्रीलिम्स एग्जाम का कब से मुझे तैयारी करना है, मेंस की कब से तैयारी करना है और किस प्रकार से तैयारी करना है, ठीक है। तो आप रणनीति नाम से एक बुक भी बना सकते हो, जहाँ जहाँ आपको जो जो सीखने को मिलता है तो वहाँ आप पॉइंट पॉइंट लिख सकते हो, ठीक है। अब देखिए जो मेंस का है, अब यहाँ पर आप सोचोगे इतने ही पॉइंट क्यों लिखे, ठीक है। तो अभी आपने देखा होगा कि जो शब्द सीमा है बहुत ही कम कर दी गई है। आप डायरेक्ट अगर आपसे यहाँ पर प्रशासन के लक्षण पूछे जाते हैं तो सीधे आप ये पांच पॉइंट उठाकर रख सकते हो। उसके बाद में यहाँ पर नेक्स्ट देखते हैं मानवीय गतिविधियों का निर्देशन एवं नियंत्रण करना। प्रशासन एक सार्वभौमिक प्रक्रिया है। और नेक्स्ट है हमारा कि मनुष्य तथा भौतिक साधनों का यहाँ पर समन्वय किया जाता है, ठीक है। तो मनुष्य का भी वहाँ पर सहयोग होना चाहिए और भौतिक साधन जैसे प्राकृतिक साधन इस प्रकार के भी उसका भी समन्वय वहाँ पर होना चाहिए। तो ये होते हैं प्रशासन के लक्षण, यानी कि हर चीज़ों का भरपूर यूज़ वहाँ पर किया जाता है और बहुत अच्छे तरीके से किया जाता है। तो यही होता है प्रशासन। उसके बाद में यहाँ पर बात करते हैं अब इसकी आवश्यकता या महत्व क्यों है। जैसे कि हमने आपको बताया था निजी संगठन या नगरीय व्यवस्था संचालन हेतु, यानी कि देखिए निजी संगठन है यदि आपका तो वहाँ पर भी आपको प्रशासन की आवश्यकता होगी, कानून नियम वहाँ पर भी होंगे आपके, तो आपके क्षेत्र में या फिर आपका जो भी ऑफिस है तो वहाँ के आपके अलग होंगे, यानी कि उसे भी हम एक छोटा सा प्रशासन कह सकते हैं। तो इसी प्रकार हमने यहाँ पर प्रशासन के दो ही अर्थ देखे थे, एक तो लोक प्रशासन यानी लोगों के कल्याण के लिए जो कि विस्तृत है, उसके बाद में यहाँ पर नेक्स्ट हमने देखा था कि निजी प्रशासन, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर नगरीय व्यवस्था संचालन हेतु, ये आवश्यक है, या फिर इसका महत्व भी हम इसे कह सकते हैं। और जो हमने लक्षण देखे हैं उसे आप विशेषता में भी वो पॉइंट ऐड कर सकते हैं। सेकंड पॉइंट है सामाजिक व्यवस्था में जटिलताओं का सामना करना। देखिए जैसे कि कहीं बाढ़ आ जाती है या कहीं महामारी फैल जाती है तो कोई एक अकेला व्यक्ति तो वहाँ पर प्रयास नहीं कर सकता ना, तो वहाँ पर एनडीआरएफ की टीम भी आपको बुलानी पड़ेगी। अब जो एनडीआरएफ की टीम होती है तो उन्हें पहले ही वहाँ पर सिखाया जाता है कि आपको मिलजुल कर कार्य करना है, ठीक है, तो उनका मिलजुल कर कार्य करना उन्हें वहाँ पर सिखाया जाता है। तो ये सामाजिक जटिलता यानी कि जैसे कि महामारी फैल गई या फिर कहीं बाढ़ आ गई तो वहाँ पर भी क्या होगा, वहाँ पर सबको सहयोग बनाकर रखना पड़ेगा, यानी कि सबको साथ मिलकर वहाँ पर मिलजुल कर कार्य करना पड़ेगा। ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। तो प्रशासन का सीधा सा अर्थ है दोस्तों कि मिलजुल कर कार्य करना, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर नेक्स्ट पॉइंट है कल्याणकारी राज्य में नीति क्रियान्वयन हेतु। यदि आपको एक कल्याणकारी राज्य की स्थापना करनी है, ठीक है, तो कल्याणकारी राज्य की यदि आपको स्थापना करनी है तो आपको नीति के क्रियान्वयन हेतु इसकी आवश्यकता होगी प्रशासन की। उसके बाद में नेक्स्ट की बात करते हैं कि राष्ट्र के रूप में अंतर्राष्ट्रीय संबंध या दायित्व का निर्वहन, ठीक है, तो यही हमने आपको बताया था, जैसे कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी आपको अपने जो देश की छवि है वो अच्छी बनानी है तो आपको प्रशासन पर ध्यान देना होगा, तो इसलिए भी इसकी आवश्यकता यहाँ पर ही। और आपके कुछ दायित्व भी बनते हैं पर्यावरण के प्रति और भी जैसे कि अपने यहाँ के लोगों के प्रति, क्योंकि हमारा जो भारत है वो क्या है, लोकतंत्र है, यानी कि यहाँ पर जनता, यदि जनता खुश नहीं है तो फिर सरकार चलाना यहाँ पर असंभव है, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ राजनीतिक उनके उद्देश्य भी रहते हैं और यहाँ पर ये भी आपको ध्यान रखना है कि अंतर्राष्ट्रीय संबंध एवं दायित्व, यानी देखिए अब यहाँ अलग अलग आयाम की हमने बात की, यहाँ एक तो निजी प्रशासन से हमने जोड़ दिया, एक सामाजिक सामाजिक व्यवस्था से, उसके बाद में यहाँ पर कल्याणकारी राज्य में नीति क्रियान्वयन से, उसके बाद में यहाँ पर राष्ट्रीय के रूप में अंतर्राष्ट्रीय संबंध के दायित्व में, यानी कि देखिए हम अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी पहुँच गए, हमारे राज्य की हमने बात कर ली, समाज समाज की भी बात कर ली है और किसी निजी संगठन की भी हमने बात कर ली है। तो ये होते हैं अलग अलग आयाम। तो अपना जो उत्तर होता है, यदि आपको उत्तर को अच्छा विशेष तरीके से बनाना है तो आपको अलग अलग आयाम में आपका उत्तर यहाँ पर कंप्लीट करना होगा, यानी कि आप एक ही एक चीज़ पे यहाँ पर उत्तर नहीं लिख सकते। यदि आपसे आवश्यकता पूछी जाए तो आप केवल राज्य राज्य के बारे में ही नहीं लिख सकते, यानी कि आपका जो सोच का दायरा है, यही एग्जामिनर जानना चाहता है, आपका जो सोच का दायरा है वो कहाँ कहाँ तक, यानी कि डायमेंशन में आपको यहाँ पर कवर करना है। नेक्स्ट देखते हैं निजी क्षेत्र में नियमों का कठोरता से यहाँ पर पालन होता है। तो निजी क्षेत्रों में कठोरता से यदि पालन करवाना है तो आपको प्रशासन, वहाँ पर प्रशासन की आवश्यकता पड़ेगी। अब दोस्तों ये है ए ए डी गारेवाला, तो इन्होंने क्या कहा है, प्रजातंत्र में योजनाओं की सफलता के लिए एक स्वच्छ, कुशल एवं निष्पक्ष प्रशासन का होना अत्यंत आवश्यक है। देखिए जैसे आप ऐसे शब्द देखते हो, अत्यंत आवश्यक है, निष्पक्ष, तो इस प्रकार के शब्दों का आप प्रयोग करते हो तो आपका जो उत्तर है तो वो बहुत ही अच्छा यहाँ पर बन जाता है, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पर इनके देखिए जो जो विशेष विशेष जो व्यक्ति रहे हैं उनके बारे में, उन्होंने प्रशासन के बारे में क्या कहा है तो वो हमें यहाँ पर ध्यान रखना चाहिए। उसके बाद में यहाँ पर नेक्स्ट देखते हैं कि प्रशासन का आधुनिक अर्थ सार्वजनिक प्रशासन है, ना कि किसी राजनीतिक उद्देश्य की पूर्ति, यानी कि आपको समाज में रहकर कार्य करना पड़ेगा और आपको सर्वधर्म समभाव के यहाँ पर विशेषता यहाँ पर लानी पड़ेगी, यानी कि आपको सभी पर विशेष ध्यान यहाँ पर देना होगा। वर्तमान में सरकारी नहीं बल्कि सार्वजनिक कार्यों का प्रशासन कहते हैं, यानी कि सार्वजनिक जो कार्य होते हैं उसे यहाँ पर प्रशासन कहा जाता है, ना कि सरकारी कार्य को। ठीक है, तो यह आपको यहाँ पर हमने प्रशासन के बारे में बताया है। अब देखिए यहाँ पर आपको क्या कवर करना है, शासन और प्रशासन में क्या अंतर है। ठीक है, तो ये भी आपको यहाँ पर कवर करना है, तो हम नेक्स्ट वीडियो में यहाँ पर देख लेंगे। ये हमारा एक छोटा सा यहाँ पर वीडियो था, हमारा समझाने का प्रयास आपको कैसा लगा ये आप बता सकते हो। ठीक है दोस्तों, इसी प्रकार हमारी यहाँ पर सीरीज चलती रहेगी और जो प्रीलिम्स एग्जाम है जब तक हम जितना आपको यहाँ पर कवर करवा देंगे वो आपको यहाँ पर करवाने का यहाँ पर प्रयास करेंगे। ठीक है, और इसी प्रकार से आपको टू द पॉइंट में नोट्स बनाने हैं। ठीक है, इसी प्रकार से आपको यहाँ पर बनाने हैं। यदि आपसे लक्षण या विशेषता पूछी जाए तो आप चार से पाँच पॉइंट ये लिख सकते हो, आवश्यकता में ये लिख सकते हो, और बाकी आपको यहाँ पर हमने बता ही दिए हैं। और ये टॉपिक खत्म होने के बाद हम आपको ये भी बता देंगे कि इनसे किस किस प्रकार के प्रश्न बनेंगे। और ये जैसे ये छोटे छोटे चीज़ है, निजी प्रशासन, लोक प्रशासन, प्रशासन और शासन, सुशासन, तो इनके थ्री मार्कर भी आपको यहाँ पर कवर करा देंगे। यानी कि हमारे आने वाले वीडियो में हम सारे बिल्कुल अच्छे से तरीके से यहाँ पर कवर करेंगे। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।